अगर आपको गर्मी के मौसम में भी बार बार जुकाम होता है बार बार छींकें आती हैं, आपको थोड़ा सा पसीने में अगर आप कूलर के या एसी के सामने बैठ जाते हैं तो आपको तुरंत जुकाम हो जाता है और छींकें आनी शुरू हो जाती हैं। तो आज मैं आपके लिए एक ऐसा gharelu upay लेकर के आई हूँ। अगर आप इसे कुछ दिन आजमा लेंगे तो आपकी ये बार बार जुकाम होने की जो समस्या है पूरे तरीके से बिल्कुल ठीक हो जाएगी। ये बहुत ही अच्छा gharelu upay है फ्रेंड्स। जैसे कि आप थोड़ा सा धूल मिट्टी का काम करते हैं, आपको बहुत ज़्यादा छींकें आती हैं, नाक में एलर्जी हो जाती है। आजकल जो है छोटे बच्चों को भी ये बहुत ज़्यादा समस्या हो रही है, बार बार जुकाम हो जाता है गर्मी के मौसम में और उन्हें खांसी हो जाती है। तो आज ये जो उपाय आप बच्चों को भी दे सकते हैं, घर में किसी भी बड़े बुजुर्गों को भी दे सकते हैं, इसे कोई भी ले सकता है, इसका कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं है और घर की चीज़ों से ही ये बन के तैयार हो जाता है। तो हमारे किचन में ही उपलब्ध जो मसाले हैं उन्हीं में से एक है ये इलायची, जो हरी इलायची होती है जिसको हम चाय वगैरह में डालते हैं। ये जो इलायची है बहुत ही अच्छी होती है हमारे जुकाम के लिए, जो हमें बार बार जुकाम होता है, बार बार खांसी होती है, उसके लिए बेहद कारगर है। जो इलायची होती है, इलायची में हमारे जो जुकाम आता होता है उसके साथ साथ जो बार बार छींकें आती हैं उसे भी ये बिल्कुल ठीक करता है। तो इसको बनाने के लिए फ्रेंड्स हमने लिया है एक गिलास पानी। एक छोटे से भगोने के अंदर आप एक गिलास पानी डाल लीजिएगा और इसमें आप ताज़े तुलसी के पत्ते डालने हैं आपको। आप तीन या चार तुलसी के पत्ते ले लीजिएगा, इनको अच्छे से धो करके आप इस पानी के अंदर डाल दीजिएगा, क्योंकि तुलसी के जो पत्ते होते हैं इनमें इनको लेने से हमें बार बार जुकाम होने की जो समस्या है वो नहीं रहती। तुलसी के पत्ते बेहद कारगर होते हैं। अगर आप दो या चार पत्ते तुलसी के सुबह सुबह खाली पेट चबा लेते हैं, इससे भी आपको बार बार होने वाली जो जुकाम है वो बिल्कुल आपका ठीक हो जाएगा। लेकिन अगर ये जो घरेलू नुस्खा आप लेंगे इससे आपको बहुत ही जल्दी फ़र्क नज़र आएगा फ्रेंड्स। आपको दो या चार तुलसी के पत्ते इस पानी के अंदर डाल देने हैं और आपको लेनी है इलायची। आपको दो या तीन इलायची लेनी है और इन इलायची को आपको अच्छे से कूट करके इस पानी के अंदर डालना है। इलायची से हमारी जो एड़ियों में दर्द रहता है बहुत ज़्यादा, एड़ियों के दर्द को बिल्कुल दूर कर देता है। अगर आप दो या तीन इलायची डेली खाते हैं तो आपकी एड़ी का दर्द बिल्कुल जड़ से ख़त्म हो जाता है। तो ये मैंने ली है दो इलायची और इसको अच्छे से बिल्कुल बारीक मैंने कूट लिया है। तो इलायची को आप कभी भी इसको पूरा मत डालिएगा, इसे अच्छे से कूट करके ही आप डालेंगे तो तभी आपको इसका पूरा फ़ायदा मिलेगा।
इलायची हमारी खांसी को भी दूर करेगी, हमारे gale ke dard को दूर करेगी। अगर आपके गले में एलर्जी है, गले में दर्द रहता है, छाती में कफ जमा हुआ है, उसे भी दूर करेगी। जैसे छोटे बच्चों की छाती में कफ जम जाता है, अगर आप छोटे बच्चों को भी इस नुस्खे को देंगे, उनकी छाती में जमा हुआ कफ तुरंत बाहर निकल जाएगा। बहुत ही अच्छा ये gharelu upay है फ्रेंड्स। और आप बिना दवाई खाए अपनी जो ये जुकाम होने की जो समस्या है उसे बिल्कुल ठीक कर सकते हैं। आजकल जैसे मौसम बारिश का मौसम है, बारिश के मौसम में भी आजकल ये बहुत ही ज़्यादा समस्या हो रही है। थोड़ा सा हमें जैसे बारिश में हम बाहर निकल जाते हैं, थोड़ी सी हमें बूंद लग जाती है तो उससे हमें तुरंत जुकाम हो जाता है और जुकाम होते ही हमें तुरंत खांसी हो जाती है और बुखार हो जाता है। तो आप इस घरेलू नुस्खे को आजमाएंगे तो आपको बिल्कुल भी जुकाम नहीं होगा। चाहे आप बारिश में भीग करके भी आएंगे तो भी आपको जुकाम नहीं होगा। ये बहुत ही अच्छा वो gharelu upay है, आपकी इम्यूनिटी पावर को बढ़ाता है, आपके डाइजेस्ट सिस्टम को ठीक करता है। इसको लेने से आपकी जो बॉडी है बिल्कुल डिटॉक्स रहती है। बहुत ही अच्छा ये घरेलू नुस्खा है फ्रेंड्स। और आपकी जो एड़ियों में दर्द रहता है, एड़ियों के दर्द को ये जो इलायची है बिल्कुल छूमंतर कर देती है। अगर आप इसे डेली एक महीना लेंगे, आपकी एड़ियों में कितना भी पुराना दर्द हो, एड़ी के दर्द को बिल्कुल ख़त्म कर देती है। तो इसे हमें अच्छे से पकाना है। पाँच मिनट आपको लो फ्लेम पर इसको अच्छे से पकाने लेना है, जब तक कि ये जो हमने Tulsi के पत्ते डाले हैं इसमें और ये इलायची डाली है, इनका जो गुण है इस पानी के अंदर अच्छे से आ जाएं। तो आपको पाँच मिनट बिल्कुल लो फ्लेम पर इसको अच्छे से पकाते रहना है फ्रेंड्स। और जब ये अच्छे से पक जाए तो गैस का फ्लेम आप बंद कर दीजिएगा और इसको एक बर्तन में आपको छान लेना है। तो फ्रेंड्स इसे आपको कैसे लेना है मैं सारी बातें आपके शेयर करूंगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लग रही है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। तो ये मैंने एक गिलास में इसको छान लिया है। तो फ्रेंड्स आपको इसे सुबह शाम पीना है और सुबह शाम आपको इसे गुनगुना पीना है। अगर आपको डायबिटीज़ नहीं है तो आप इसमें थोड़ा सा शहद डाल करके ले सकते हैं। एक चम्मच आप इसमें हनी डाल लीजिएगा, तब आप इसको लेंगे। लेकिन इसको ज़्यादा गरम गरम में आपको हनी नहीं डालना है। थोड़ा सा गुनगुना जब ये हो जाए तब आपको इसमें एक चम्मच हनी मिला करके पियेंगे तो आपको बहुत ही फ़ायदा नज़र आएगा। आप इसको सुबह शाम लेकर के देखिएगा फ्रेंड्स, आपको बिल्कुल भी जुकाम नहीं होगा, खांसी नहीं होगी, आपके गले में बिल्कुल भी दर्द नहीं होगा। ये बहुत ही अच्छा gharelu upay है फ्रेंड्स। वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और वीडियो को लाइक ज़रूर करें।